हे बगवान, मुझ बुट्टे पे रहेम कर थोड़ा, थोड़ा ही सुखना बाकी है, अब बारिश ना गिरा देना, वरना आज भी मुश्किल हो जाएगा अई हो दादा, बुझाता ना सुखी तो बाहरे रहे के पड़ी हो बुढ़ाओ, अरे वो देख, नई एंट्री हो रही है, ये चड़ी, वो देख, जैसे तुने मुझे रिप्लेस किया लगता है, वैसे तेरा रिप्लेस्मेंट भी आ रहा है अईला, ये तो छोटे मालिका लगता है ओई, चिकने, तेरा नाम क्या है? मेरा नाम मास्क है हो, ए वड़ाओ, आपका नाम क्या है? और बेटा, मुझे लंगोट कहते हैं, कुछ लोग मुझे कच्छा भी बुलाते हैं अरे चिकने, इनको कुछ लोग हाथियार चुपाने का वस्त्र भी कहते हैं अरे बुलिप्रिण भाईया, आपका का नाम है? लोग हमें प्यार से चड़ी पुकारते हैं ये नहीं नवेली दुलहंज जैसा शर्मा क्यों रहा है? अरे बुढ़ाओ, अप उन ऐसे चीज है जो सब को चाहिए पर अप उनका नाम लेते ही लोगों की नानी याद आ जाती है, समझाओ? पर आपको तो बाहर में कभी देखा नहीं? ओई चिकने, अभी लॉगडाउन है तो लोगों ने अप उनको कब बोट की शोबा बना के रखा है समझा क्या चिकने? लगता है, इंसानों ने तुम्हें भी अभी तक रगडा नहीं है तभी तुम इतना हैंसम लग रहा है क्या बात है? अज सरपंची की पंजायत में एक नायाद में दिख रहा है अरे, वो मास्क है यार हम लोग अंदर के चिसक द्यान रखते हैं ना वो बाहर के चिसक द्यान रखता है अरे, जाकी क्यों चीक रहा है? ये पहनते वक्त मेरे को दोता ही नहीं था आज एक कोणा में डालकर बराबर दोता है इंसान के पुटी हुई किस्मत और पटी हुई जटी दोनों का एक ही अंजाम होता है मैं भी जल्दी जाना चाहता हूँ पर ये इधर के लोगों को भी सोचना होगा तो फिर तुम्हारी टिकेट इतनी जल्दी कचने वाली नहीं है ए छुटू पापू का बात नहीं सुनने का जितना जल्दी से जल्दी हो यहां से नौदो ग्यारा हो जा समझा पहली टिकेट में निकल ले यहां से छुटी भाई अरे क्यों मैं ऐसा बोल रहा हो कान खोल के सुने चिकने जैसे एक जंगल में दो शेर नहीं रह सकते जैसे एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकती सुना ना चल भुट ले यहां से मयां से चला जाओंगा अगर यही बात सारी इंसानियोत को तुम लो सुम्या दो सुनो ए दुनिया वालो मेरी बात गौर से सुनो दुनिया बतल गया जमाना निकल गया आज हम आपका जंदगी में एक हिस्सा बन गया दमास वालो में एक हिस्साइब का जाओंगा